और वो था मेरा बेटा सिद्धू उससे संभालते हुए खुद को भी संभालने लाइक हो गई लेकिन ये खुशी के दिन ज्यादा नहीं टिके अच्छा सुनू सब्सक्राइब तरते वर्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आओ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी वो धीरे धीरे बिमार रहने लगा मुझे लगा नॉर्मल बिमारी है डॉक्टर ने सिटी स्कान करवाया मुझे जिन्देगी का सबसे बड़ा शौक दब लगा जब पता चला कि उसे उसे कैंसर था पापी सिट्धू ट्रीट्मेंट का कोई फाइदा नहीं हुआ हम उसे नहीं बचा पाए मुझे यकीन नहीं हो रहा था फैमिली हिस्ट्री में किसी को कैंसर नहीं हुआ था मैं बहुत परेशान थी इसलिए एक दिन मैं डॉक्टर से मिलने गई क्या मैं इसकी वज़ा जान सकती हूं डॉक्टर पैक्ट फूड या ड्रिंक्स टेस्टी बनाने और उनकी डूरिबिलिटी बढ़ाने के लिए ज्यादा तर फूड कंपनीज हामफुल प्रेजरवेटिव्ज और केमिकल्स आड़ गरते हैं पैस्ट अच्छा होने से बच्चों को उनकी आदत पढ़ जाती है इससे लॉग रन में कुछ बच्चों के इंटरनल बॉड़ी पार्ट्स में डैमेजिस होने लगते हैं डिपेंडिंग उन देर रेजिस्टन्स कपासिटी तो फाइड डिजीजस कुछ बच्चों पर उसका कम असर होता है वहीं दूसरी ओर कुछ बच्चों पर ज्यादा हामफुल इफेक्ट होता है अब स्ट्रॉंग इम्यून वाले बच्चे ट्रीट्मेंट के बाद रिकवर हो जाते हैं पर बहुत से कमजोर इम्यूनिटी वाले बच्चे अपनी जान गवाँ बैटते हैं बच्चा कितनी कॉंटिटी में उन प्रोडक्स को कंजूम करता है उससे भी बहुत फर पड़ता है ज्यादा प्रॉफिट के लिए फूड कमपनी सस्ते और घटिया इंड्रिडियंट्स डालते हैं जैसे आटे की जगा मैदा, आर्टिफिशल कलर्स, हामफुल केमिकल्स जैसे सोडियम नाइट्रेट, हाई फ्रक्टोज, कॉन सिरप, घटिया कॉलिटी का ओईल, एक्सेटरा आपके बच्चे का रिजिस्टन्स पावर लो था लंबे समय तक जंक फूड और पैक्ट ड्रिंक्स कंजूम करने की वज़ा से उसे कैंसर हुआ ज्यादा तर फूड कमपनीज ना तो गवर्मेंट के सेट गाइडलाइन्स और रूल्स फॉलो करती है ना ही बिजनेस एटिक्स यूमन वैल्यू से उन्हें कोई सरोकार नहीं पैरेंट्स को अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए बच्चों को जंक फूर से दूर रखना चाहिए और उन्हें घर का खाना ही देना चाहिए वही सेहतमन है दुनिया में सबसे ज्यादा कैंसर पेशन्स जिन देशों में हैं उनमें हमारे देश का नंबर दूसरा है कितरे दुख की बात है हमारी नई पीड़ी फास्ट फूर की शिकार हो रही है सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आओ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजा देना